आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न है, विशुद्ध प्रेरकत्व या विशुद्ध धारिता प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में शक्ति क्षय का मान कितना होता है? तथा दूसरा है, L-C-R श्रेणी A.C. परिपथ में वोल्टेज और धारा कब समान कला में होते हैं? ठीक है, तो पहला देख लेते हैं। पहला क्या है? पहला है विशुद्ध प्रेरकत्व या विशुद्ध धारिता प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में शक्ति क्षय का मान कितना होता है। ठीक है, तो इसके लिए दो परिपथ बना लेते हैं, एक विशुद्ध प्रेरकत्व का और एक विशुद्ध धारिता के लिए। ठीक है, तो यह आ गया विशुद्ध प्रेरकत्व तथा विशुद्ध धारिता वाले प्रत्यावर्ती धारा परिपथ के लिए चित्र। ठीक है, तो यहाँ हम लोग क्या क्या है, एक प्रेरकत्व को एक प्रत्यावर्ती वोल्टेज स्रोत V बराबर V naught sine omega T से श्रेणी क्रम में जोड़ दिए हैं तथा यहाँ एक संधारित रस्सी को एक प्रत्यावर्ती वोल्टेज स्रोत V बराबर V naught sine omega T से श्रेणी क्रम में जोड़ दिए हैं। ठीक है, तो हमें प्रश्न में क्या बोला गया है कि शक्ति क्षय का मान कितना होता है। ठीक है, तो हम जानते हैं कि शक्ति क्षय का जो मान होता है वह होता है पी एवरेज बराबर होता है V R M S into I R M S into क्या होता है, कॉस फाई। ठीक है, और यहाँ जो फाई होता है वो क्या होता है, फाई होता है धारा और विभवांतर के बीच का कलांतर। ठीक है, तथा वी आर एम एस होता है वह होता है वोल्टेज का वर्ग माध्य मूल मान तथा I R M S होता है वह है होता है धारा का वर्ग माध्य मूल मान। ठीक है, तो एक शुद्ध प्रेरकत्व वाले परिपथ में धारा और विभवांतर के बीच में जो कलांतर होता है वह होता है नब्बे अंश होता है। ठीक है, तो इसको फेजर आरेख की मदद से समझते हैं। ठीक है, तो एक शुद्ध प्रेरकत्व में धारा और विभवांतर के बीच में जो कलांतर होता है वह 90 डिग्री होता है, यानी कि शुद्ध प्रेरकत्व में क्या होता है, वोल्टेज धारा से 90 डिग्री क्या करता है, अग्रगामी होता है, यानी कि लीड करता है। ठीक है, तो यहाँ से कलांतर का मान कितना हो जाएगा, कलांतर का मान हो जाएगा 90 डिग्री, क्योंकि कलांतर क्या होता है, कलांतर होता है वोल्टेज और धारा के बीच का एंगल का अंतर होता है। ठीक है, तो यहाँ से पी एवरेज यानी कि शक्ति क्षय का मान आ जाएगा, वो हो जाएगा V R M S into I R M S into cos ninety. ठीक है, और कॉस नाइन्टी का मान क्या होता है, शून्य होता है। क्या होता है, कॉस नाइन्टी का मान शून्य होता है। तो यहाँ से पी एवरेज बराबर कितना हो जाएगा, V R M S into I R M S into शून्य। ठीक है, तो यहाँ से शक्ति क्षय पी एवरेज का मान कितना हो जाएगा, इसका मान हो जाएगा शून्य। ठीक है, तो एक विशुद्ध प्रेरकत्व में शक्ति क्षय का मान वह होता है शून्य होता है। क्या होता है, शून्य होता है। ठीक है, अब दे, देख लेते हैं धारिता के केस में। ठीक है, तो धारिता में क्या होता है कि इसमें जो धारा होता है वह विभवांतर से 90 डिग्री अग्रगामी होता है। क्या होता है, धारा विभवांतर से नब्बे डिग्री अग्रगामी। ठीक है, तो मान लीजिए यह धारा है, तो धारा क्या करेगा? विभवांतर से 90 डिग्री अग्रगामी होगा, ठीक है? कुछ इस तरह से। ये हो गया धारा और ये हो गया विभवांतर भी, ठीक है? तो ये हो गया उनके बीच का कलांतर कितना? 90 डिग्री, क्योंकि धारा क्या करता है? विभवांतर से 90 डिग्री अग्रगामी होता है। तो यहाँ से फाइव बराबर कितना हो जाएगा? फाइव बराबर हो जाएगा 90 डिग्री। तो इनका कलांतर कितना गया? कलांतर को माना गया 90 डिग्री। तो यहाँ से पी एवरेज बराबर क्या हो जाएगा? ये भी हो जाएगा V R M S into I R M S into cos नब्बे, ठीक है? और कॉस नब्बे का मान शून्य होता है। तो यहाँ से औसत शक्ति छः पी एवरेज का मान कितना हो जाएगा? शून्य हो जाएगा, ठीक है? तो इस कारण एक विशुद्ध धारिता वाले प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में शक्ति क्षय का मान क्या होता है? शून्य होता है, ठीक है? तथा हमें प्रश्न में और क्या बोला गया है? हमें प्रश्न में पूछा गया है कि L-C-R श्रेणी A.C. परिपथ में वोल्टेज और धारा कब समान कला में होते हैं, ठीक है? तो इसके लिए एक L-C-R परिपथ बना लेते हैं। तो यह आ गया L-C-R परिपथ, ठीक है, जहाँ आर एक प्रतिरोध है, एल एक प्रेरकत्व तथा सी संधारित संधारित्र है। इसको एक प्रत्यावर्ती वोल्टेज स्रोत V बराबर V naught sine omega T से जोड़ दिया, ठीक है। माना किसी क्षण इस परिपथ में धारा आई प्रवाहित हो रही है, ठीक है। तो L-C-R परिपथ के लिए जो प्रतिबाधा का मान आता है वो होता है प्रतिबाधा जेड बराबर अंडर रूट आर का square plus XL minus XC का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यह होता है L-C-R परिपथ के लिए प्रतिबाधा का मान। तो हमें प्रश्न में क्या बोला गया है? प्रश्न में बोला गया है कि L-C-R श्रेणी A.C. परिपथ में वोल्टेज और धारा कब समान कला में होंगे, ठीक है। तो हम जानते हैं कि वोल्टेज और धारा कब कब होते हैं समान कला में? जब हमारा परिपथ ओमीय परिपथ बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ से देखें तो यह परिपथ ओमीय परिपथ कब होगा? जब एक्सएल बराबर हो जाएगा एक्सी के, या एक्सएल माइनस एक्सी हो जाएगा शून्य के बराबर, ठीक है। तो यहाँ से जो हमारा परिपथ हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? मान लीजिए एक्सएल बराबर है एक्सी या एक्सएल माइनस एक्सी बराबर है शून्य, तो यहाँ से हो जाएगा जेड बराबर अंडर रूट आर का स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि एक्सएल माइनस एक्सी का मान कितना है? शून्य है, ठीक है। तो यहाँ से प्रतिबाधा जेड बराबर कितना हो जाएगा? जेड बराबर हो जाएगा आर, ठीक है। यानी कि जो हमारा परिपथ होगा वह ओमीय परिपथ की तरह काम करेगा, ठीक है। और ओमीय परिपथ में धारा और विभवांतर किसमें होते हैं? समान कला में होते हैं, ठीक है। ये हो गया धारा आई और ये हो गया विभवांतर भी, ठीक है। तो क्या होता है कि जब एक्सएल माइनस एक्सी का मान शून्य हो जाए, ठीक है, तब जो हमारा प्रतिबाधा का मान हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, जेड के बराबर हो जाएगा, यानी कि जो हमारा परिपथ होगा वह ओमीय परिपथ की तरह काम करेगा और ओमीय परिपथ में क्या होता है, धारा और विभवांतर समान कला में होते हैं, ठीक है। और एक्सएल बराबर एक्सी कब होता है, अनुनाद की स्थिति में होता है। कब होता है, अनुनाद की स्थिति में, ठीक है, अनुनाद की स्थिति में, ठीक है। तो हमें प्रश्न में क्या पूछा गया था, प्रश्न में बोला गया था कि L-C-R श्रेणी A.C. परिपथ में वोल्टेज और धारा कब समा, समान कला में होंगे। तो अनुनाद की स्थिति में क्या होगा, धारा और वोल्टेज समान कला में होंगे, ठीक है। तो अनुनाद की स्थिति में क्या होता है, अनुनाद की स्थिति में होता है एक्सएल बराबर एक्सी होता है, ठीक है। तो यहाँ से अगर आवृत्ति का मान निकालें तो कितना हो जाएगा, हम जानते हैं कि एक्सएल बराबर क्या होता है, एक्सएल बराबर होता है वह होता है ओमेगा इंटू एल, उसी प्रकार एक्सी बराबर होता है एक बट्टा ओमेगा सी, ठीक है। तो यहाँ से एक्सएल बराबर हो जाएगा ओमेगा एल बराबर हो जाएगा एक बट्टा ओमेगा सी, ठीक है, क्योंकि एक्सएल बराबर क्या है ओमेगा एल और एक्सी बराबर है एक बट्टा ओमेगा सी, ठीक है। तो यहाँ से ओमेगा को इस तरफ पक्षांतर करेंगे तो कितना हो जाएगा, ओमेगा का स्क्वायर बराबर हो जाएगा, एल को इस तरफ पक्षांतर करेंगे तो ये हो जाएगा एक बट्टा एल सी, ठीक है। और ओमेगा बराबर क्या होता है, ओमेगा बराबर होता है टू पाई एफ, ठीक है। और यहाँ ओमेगा होता है कोणीय आवृत्ति और एफ होता है आवृत्ति, ठीक है। अगर यहाँ से दोनों पक्षों में वर्गमूल ले लें तो कितना हो जाएगा, ओमेगा बराबर हो जाएगा एक बट्टे अंडर रूट एल सी, ठीक है। और यहाँ से ओमेगा का मान कितना है टू पाई एफ, तो ये हो जाएगा टू पाई एफ, ठीक, बराबर हो जाएगा एक बट्टे अंडर रूट एल सी। तो यहाँ से आवृत्ति एफ का मान निकाले तो कितना हो जाएगा, आवृत्ति एफ का मान हो जाएगा, ये हो जाएगा एक बट्टा two pi under root L C, ठीक है। तो अनुनाद की स्थिति में आवृत्ति एफ बराबर हो जाता है एक बट्टा two pi under root L C, ठीक है। तो हमारा जो L-C-R परिपथ होगा उसमें धारा और विभवांतर समान कला में कब होंगे, अनुनाद की स्थिति में होंगे। तथा अनुनाद की स्थिति में क्या होता है, अनुनाद की स्थिति में हो जाता है एक्सएल बराबर हो जाता है एक्सी, ठीक है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।